कि एक केरी में हैं आप सब कैसे हैं आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे मैं सुनील कुमार आपका एस्टेक यहां चैनल में स्वागत हैं अच्छा आज हम आपको बताएंगे कि ओमंज एप के द्वारा अपना पीएफ बेलेंस कैसे चेक करते हैं उसके लिए हमें अपने फोन के प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद हमें यहां पर उमंग एप डाउनलोड कर लेना है ओमेंग डाउनलोड होने के बाद आपको इसको ओपन करना ओपन करते ही आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा उसमें हमें एपी एफो पर क्लिक कर देना है EPFO पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऐसा न्यू पेज खुल के आएगा इसमें हमें सेकिंड ओप्षन एम्प्लोई सेंट्रिक सर्विस पर क्लिक कर देना है नेक्स्ट पेज आपके सामने ऐसा खुल कर आएगा और इसमें हमें फास्ट ओप्षन ब्यू पार्श बुक पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज खुल के आएगा इसमें UN नमबर और OTP डालके आपको लोगिन करना है इसमें जैसे हम UN नमबर डालेंगे तो get OTP पे जैसे ही करेंगे आपके नमबर पे एक OTP आएगा उसको यहाँ पे डाल देना है और लोगिन कर देना लोगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज खुल कर आएगा उसमें आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी सारे डिटेल खुल के आ जाएगी यहाँ पे आपका टोटल एंपलोई सेर कितना है एंपलोईयर सेर और पैंशन कांट्रिविशन बहुत सारे पैसे आपके लिखे हुए आजाएंगे आपके सामने और आपने कितना deposit आपके account में हुआ है या आपने कभी withdrawal किया तो उसका withdrawal history यहाँ पर आएगा और यदि आपको अपनी पूरी passbook चाहिए तो उसके लिए आपको सबसे नीचे आना है download download डाउनलोड पर क्लिक कर देना यहां पर आपको जिस फॉर्मेट में भी आपको पूरा प्रिंट चाहिए वह आपको उसी फॉर्मेट में यहां पर मिल जाएगा कि अच्छा फ्रेंड्स कि इसी प्रकार आप अपना जो कि पीएफ वैलेंस है उसको आप चेक कर सकते हैं कि आपको हमारा हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो किर्प्या चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेयर भी करें और बैल आइकन को भी दबा दें जिससे हमारे डेली अपडेट्स आपको मिलते रहें और इससे जुड़ी और बाकी जानकारियों के लिए आप हमारे डेस्क्रिप्शन में जा सकते हैं बहां पर में सारे लिंक दिये हुए होंगे